How to fix Sony Live app not working problem तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप ये प्राब्लिम को अपने Sony Live app पर solve कर सकते हैं तो दोस्तो वीडियो को अंदक जरूरी देखिएगा साथ ही साथ हमाँ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिगा और यदि आप उनलाइन पेसे कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन लिंक फॉलॉप कर सकते हैं तो दोस्तो इसके लिए आपको क्या करना है सबसे पहले तो आपको जाना है अपनी मुबाइल के सेटिंग्स पे सेटिंग्स पे जाने के बाद में दोस्तो आपको यहाँ पे स्क्रोल डाउन करके आपको यहाँ पे एप मैनेजमेंट में जाना है उसके बाद میں आपको यहाँ पर encourage stop पे एक बार click करके इसे force stop कर देना है Storage usage पे चले जाएएएएहाँ पे clear data में click करके इसे clear करतीजे उसके बाद में आपको back जाना है Back जाने के बाद में यहाँ पे दोस्तो आपको data usage and status पे click करके यहाँ पर network permission पर click करना है और wifi and mobile data आपको select कर लेना है उसके बाद में दूस्तों आपको bake आना है, bake आने के बाद में permission पर जाना है सारा permission आपको यहाँ पर allow करना है, उसके बाद में अपना mobile को restart कीजिए और अपना sony live app को खोली आपका problem solve हो जाएगा उमीद करतों आपको वीडियो पसंद आया होगा, thanks for watching